नमस्ते, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने इस चैनल पर। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या जो प्रेगनेंसी में जो morning sickness होता है, यानी कि जो सुबह उठते ही उल्टी, जिसे हम कहते हैं जी मचलाना या कहते हैं जी कच्चा होना, उल्टी लगना, तो इससे क्या कोई gender Prediction test किया जा सकता है? बहुत सी लेडीज़ के साथ ये होता है कि अभी उन्हें पता भी नहीं होता कि उन्होंने कंसीव कर लिया है, लेकिन उनका जो फर्स्ट सिम्टम है उनको ये दिखने लग जाता है कि उठते ही सुबह उनको नोजिया फील होता है, यानी कि उल्टी फील होती है। कुछ लोगों को होता है ये बहुत ही सीवियर होता है, मतलब कि दिन में तीन से चार बार उनको उल्टी हो जाती है या खाना खाने का बिल्कुल मन नहीं करता है। और कुछ को होता है कि बहुत ही हल्का सा सिम्टम होता है कि सुबह उठते ही होता है कि थोड़ा सा जी मचलाता है, जैसे जी कच्चा सा होता है या उलझन जिसे कहते हैं, उलझन लगती है। तो मतलब आप अपनी लैंग्वेज में जो भी कुछ कहते हो। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि मेरे जो भी प्रेगनेंसी के सिम्टम्स रहे हैं, तो मेरे दो बेटे हैं। तो उसी वीडियो पे मुझे एक मेरे प्यारे से व्यूअर ने कमेंट किया था कि क्या आपको उल्टी भी होती थी? तो मैंने सोचा क्यों ना अपना ये एक्सपीरियंस भी आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। वीडियो अगर पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लाइक करते हो तो मुझे और मोटिवेशन मिलता है कि मैं ये सब और आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो कहा जाता है कि अगर आपको बहुत सीवियर morning sickness होती है, यानी कि बहुत सीवियर आपको उल्टी होती है, तो कहा जाता है कि बेबी गर्ल आपके घर में आने वाली है, लक्ष्मी जी आपके घर में आने वाली हैं। लेकिन अगर आपको बहुत हल्का सिम्टम रहता है कि आपको हल्की नोजिया फील होती है या नहीं होती है, बहुत को ऐसा भी होता है कि नहीं होता है, तो आप एक लड़के की माँ बनने वाली हैं। अब इसमें कितनी सच्चाई है या कितनी नहीं है ये तो मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ मेरे केस में ये सिम्टम भी जो है या जो भी कहावत है या जो भी, भी ओल्ड वाइफ्स टेल्स जो हम कहते हैं, ये मेरे केस में ये भी हंड्रेड परसेंट सही हुई है कि मेरी दोनों प्रेगनेंसी में मुझे होता था, नोजिया फील होता था, लेकिन बहुत ही लाइट होता था कि ये जो होता है ना सिम्टम फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक रहता है, सेकंड ट्राइमेस्टर से चला जाता है। कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जैसे हम कंसीव करते हैं, हमारी बॉडी में बहुत सारे जो हार्मोन्स हैं बदलाव होने लगता है उनमें, और प्रेगनेंसी हार्मोन्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, और इसी वजह से हमें ये नोजिया फील होता है। और मेरे केस में जो था कि मुझे बहुत हल्का सा फील होता था, मतलब शुरुआत के कुछ दिनों में फील हुआ था कि सुबह उठते ही थोड़ा सा जी मचलाता था, उल्टी लगती थी। जैसे सुबह उठ करके हम पानी पीते हैं तो कभी-कभार होता था कि पानी पीने के साथ ही उल्टी हो जाती थी, लेकिन उसके बाद एकदम से ठीक हो जाता था। तो बहुत ही हल्का सा सिम्टम था मेरे ये, और दोनों प्रेगनेंसी में मेरे बहुत हल्का ही सिम्टम रहा है। तो ये जो कहावत है कि हाँ अगर आपको morning sickness बहुत ज़्यादा नहीं लगती है तो आपको लड़का होता है, तो ये भी मेरे केस में बिल्कुल सही हुई है। अब लेकिन मैं फिर भी बता दूं कि मेरे सिम्टम्स ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों के सिम्टम्स के साथ मैच करें। आप लोगों में से भी बहुत ऐसे व्यूअर्स होंगे जो ये वीडियो देखेंगे या देख रहे होंगे कि उनको morning sickness नहीं होगी, लेकिन फिर भी उनके घर लक्ष्मी जी आएंगी, या अगर morning sickness बहुत ज़्यादा भी होगी लेकिन फिर भी उनके घर बेटा आएगा। तो ये जो होता है ना, ये बस ये होता है कि आसपास जो हमारी बातें चलती हैं, प्रेगनेंसी एक ऐसा टाइम होता है कि हर किसी को होता है कि यार कौन आएगा, लड़की आएगी या लड़का आएगा। तो उस टाइम पे ये सारी बातें करने में भी अच्छा लगता है, सुनने में भी अच्छा लगता है।
तो ये सिर्फ आप मन मत बना लेना इसको लेकर के कि हाँ मेरे सिम्टम्स में बिल्कुल ऐसा हुआ है और मेरे लड़का हुआ है, या किसी और को आपने सुना है कि उनको ऐसा सिम्टम था तो उनके लड़की हुई है। मन नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि ये जो भी सिम्टम्स हम जो भी बात करते हैं ना, सब फिफ्टी फिफ्टी होते हैं, क्योंकि हर किसी की बॉडी डिफरेंट होती है, हर किसी की जो बॉडी है वो डिफरेंटली रिएक्ट करती है कोई भी चेंजेस को लेकर के। प्रेगनेंसी में हार्मोन्स बहुत तेज़ी से बदलते हैं, तो किसी की बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड करती है, किसी की कैसे करती है, तो सबके साथ अलग-अलग सिम्टम्स होते हैं। अब ये कोइंसिडेंस कह लो या बाय चांस कह लो, जो भी मुझे नहीं पता है, लेकिन जो लास्ट वीडियो में हमने बात की थी प्रेगनेंसी लाइन वाली, जो पेट पर काली लाइन आ जाती है वो, और ये नोजिया वाली जो भी कहा जाता है, तो मेरे केस में तो ये दोनों हंड्रेड परसेंट सही हुए हैं। और ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, सबके साथ शेयर कीजिएगा और प्लीज़ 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 इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। प्रेगनेंसी के और भी जो ऐसे सिम्टम्स जो मैंने अपने टाइम पर सुने थे या लोगों ने मुझसे बताए थे, वो कितने सही हुए हैं कितने गलत हुए हैं, इस पर मैं अलग से एक वीडियो करूंगी। उस वीडियो को देखने के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ जुड़िए, ताकि जो मेरा एक्सपीरियंस है या इसके बाद में जो और वीडियोज़ लाने वाली हूँ कि मेरी डिलीवरी के बाद, जैसे मेरी दो सीजेरियन डिलीवरी हुई हैं, तो सीजेरियन डिलीवरी क्यों होती है, किस वजह से हुई है, या डिलीवरी के बाद, सीजेरियन डिलीवरी के बाद क्या क्या कॉम्प्लिकेशन, हाँ जी हाँ, या सीजेरियन डिलीवरी के बाद कुछ भी अगर ऐसा कॉम्प्लिकेशन जो मैंने फेस किया है, वो सब एक्सपीरियंस मैं अपना इस पर शेयर करूँगी। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you for watching.